हेलो फेंट्स आज मैं आपको इंग ये 2003 की कोरियन रोमेंटिक मुवी एक्स्प्लिन करने वालो हम सब के पास बहुत ही कम टाइम होता है पर इस टाइम को सही तरीके से खुशी से जीना यही इंपोर्टन्ट है एक ब्यूटिफुल मैसेची मुवी देती है तो चलिए इस ब् यह भी स्कूल में आई है तो इस आदमी के बारे में उसे पता नहीं है मिना रात में जब घर आती है तो वो बैले देख रही होती है इसे बैले से लेकर बहुत ही फैसिनेशन होती है उसकी मदर उसके पास आती है मिना उससे कहती है कि आगर यह कोरिया में होता तो मैं 100% जा मेना को स्कूल जाने से पहले बहुत सारे medicine उसकी मडर उसे देती है जाते वक्त मेना अपनी मडर को kiss नहीं करती पर उसे compulsory उसकी मडर बुलाती है मेना kiss करने के बाद स्कूल में आ जाती है स्कूल में टीचर जब बढ़ा रहे होती है तो सब लड़किया उसे पूछने लग जाती है वो कहती है कि क्या आपने कभी प्यार नहीं किया है आप अपनी प्यार की हमें स्टोरी सुना टीचर कुछे बोलने रहे होती तो लड़किया गहती है कि वो सिगनल वाले की स्टोरी हमें सुना ये स्टोरी मीना को अभी पता नहीं चलती थोड़ी देर में मीना के टीचर उसे बास बुराते है वो कहते है कि सेमिस्टर के मीड में तुम आ चुकी थी अगर तुमें कुछ सवाल हो तो तुम मुझसे पूछ सकती हो मीना को कुछ भी सवाल नहीं होता और जा रहे होती है तभी उसे उस आदमी की याद आ जाती है वो कहती है कि वो सिगनल वाला आदमी कोन है वो यहाँ क्या करता है ये टीचर गहते है कि वो आदमे जब स्कूल में था तब उसे एक लड़गी से प्यार हो गया था वो एक दिन सिगनल क्रॉस कर रहे थी और उसका ऐसिडन्ट हो गया वो उसे इतना प्यार करता था कि हर दिन वो सिगनल पर खड़ा रहता है और किसी का अब एकसिडन्ट ना हो इसलिए वो हमेशा ध्यान रखता है रात में मिना की मदर मिना की नर्स से बात करे हैं ये हमें दिखता है मिना बच्पन से होस्पिटल में थी एक बिमारी है जिससे वो हमेशा बिमार पढ़ती रहती है ये कभी भी मर सकती है इसकी condition जिस बच्चों को होती है वो बहुत ही जल्दी मर जाते है इसलिए हमने देखा था कि मिना को बहुत सारे medications लेने पड़ते है ये nurse मिना की मदर को खेह रहे होती है अगर तुम मिना की ख्याल रखना है तो तुम उसे hospital में रखो मिना की मदर कहती है कि वो इतने साल तक जी है एक मिराकली है अगर वो थोड़ी दिन भी जिन्दा रहे पर hospital में उसे बहुत ही pain होता है मैं उसे दर्द नहीं देना चाहती मिना स्कूल से वापस आने के बाद रात में अपने headphones पर खिड़के में गाने सुन रहे होती है हमें दिखता है कि एक मांगता है यह कहता है कि अभी अभी में नीचे रहने के लिए आया हूँ तुमसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा मिना उसे कुछे बोलने रहे होती है तो कहता है कि तुम बहुत ही rude हो मिना cigarette fake थी है तो उसे वो lighter भी मांग लेता है मिना अपना lighter फिर से वापस लेना च मिना को चीड़ाने लग जाती है वो कहती है कि यह तो तुम्हारी टाइप का है मिना कहती है अगर तुम्हें इतना पसंद है तो तुम ही इसे रख लो इन दोनों की relationship बहुत ही beautiful होती है एक दूसरे की अच्छे फ्रेंड्स होती है मिना अपनी मदर को मदर भी नहीं बुलात मिना को एक cell phone gift करती है मिना जब bookstore से घर वापस आ रहे होती है तो यंग उससे फिर से मिलता है मिना कहती है कि मुझे तुम क्यू सता रहे हो यंग कहता है कि तुम्हें सता नहीं रहा विए तुम्हारा सिर्फ पीछा कर रहा हूँ यंग कहता है कि मुझे तुम अच्छी लग मिना फिर उससे पुछती है मेरा लाइटर कहा है वो तुम मुझे दो यंग कहता है कि अभी तो मेरे पास हो नहीं है पर उसके पास एक बैग होती है जिसे हो candy निकाल कर मिना को देता है मिना ले नहीं रहे होती तो यह कहता है candy नहीं मेरा दिल है ले लो ले लो ले लो ना मि कि मदर उसे वो देने के लिए आती है मिना अपने मदर से बात करे हुती है तभी उसे यंग का कौल आ जाता है यह पहली बार उसे काट देती है यंग फिर से कौल करते है और कहता है बिलीस काटो मत अगर तुम बात नहीं कर सकती हो तो मत करना यह उसे रात में खिड़की पर बुलाता है फोन बंद हो जाने के बाद मिना अपने मदर के पास बैठती है यह कहती है कि क्या तुम फादर को याद करती हो मिना की मदर कहती है कि हां कभी-कभी मैं उन्हें याद करती हूँ पर मैं उन्हें भूल चुकी हूँ मदर मिना से बुचती है किस तरह का प्यार त इसी तरीक का प्यारी से चाहिए। इस दिन जब वो स्कूल से वापस आती है तो यंग ने उसके लिए गिफ्ट भेजावा होता है। मीना एक्च्वल में आई थी इसी वज़े से वो घर पर नहीं थी। मीना हमेशा ग्लोज पहन कर रखती है। उसके हाथ में सिर्फ जारी उंगल्या होती है। इसी वज़े से इसके कोई फ्रेंड नहीं थे। ये मॉल में एक प्रेग्नन लेडी को देखती है। अपनी मदर से फिर ये बूशती है। वो एक photographer होता है तो वहाँ बहुत सारी photos रटकाई होती है यंग इससे ये टर्टर ले रहा होता है तो मिना कहती है कि क्या ये मेरे लिए gift नहीं था यंग कहता है कि अकेले नहीं रह सकते इसकी प्रेमी किक के साथ इसे रहना पड़ेगा ये फिर मिना को और एक टर्टर लाता है और उसे दे देता है मिना उसे फिर से अपना lighter मांगती है यंग साब जागा ढूडने लग जाता है पर कहीं भी उसे lighter नहीं मिलता एक temporary lighter वो उसे दे देता है वो मिना से कहता है कल मैंने जब तुम्हें phone लगाया था तब तुम्हारा number मैंने memorize कर लिया था मुझे फिर से तुम्हारा number दो यह number जब वो ले रहा होता है तो यह floor पर लिखता है इसे लगता है कि erase हो जाएगा मिना जब check करती है तो यह erase नहीं हो रहा होता मिना अपने neighbor को बुलाती है और सब इस काम में लग जाते है फिर भी यह number erase नहीं होता मिना की made पहचान जाती है कि यह number मिना का है यह कहती है कि यह तो photographer है इससे तुम बहुत सारी images ले सकती हो इसके बाद हम देखते है कि बैलकनी में मिना और यंग खड़े होते है मिना यंग के camera से photos ले रही होती है यंग उसे सही तरीके से photos के से लेने है यह सिखाता है यहां यंग गहता है कि पहली बार मैंने तुमें जब देखा तब से मुझे तुम पर crush हो गया था मिना थोड़ी सी uncomfortable हो जाती है और घर जली जाती है रात में जब यंग नीचे से जा रहा होता है तो मिना उसे चुप के से देखती है मिना और उसकी मदर जब movies में जाते है तो उसकी मदर उसे खुब चिड़ाती है इसे पता है कि मिना का यंग के साथ कुछ चल रहा है मिना जब घर से जा रहे होती है तो यंग उपर से एक चाता फेकता है वो कहता है कि आज बारिश आने वाली है मिना आज उसके नर्स से मिलती है मिना की जो नर्स होती है ये भी उसके अच्छी फ्रेंड होती है मिना उसे बुछती है कि क्या तुम्हारा कभी बॉइफ्रेंड था नर्स कहती है कि बहुत सारे लड़की मेरे लाइफ में आये थे पुर मुझे पता नहीं कि ये उमारे बॉइफ्रेंड थे या नहीं थे या नर्स पर excited हो जाती है मिना से बुछती है क्या तुम्हारा boyfriend है मिना कहती है कि मुझे पता नहीं है नर्स पर उसे सला देती है क्या feelings होती है तुम्हें तुम्हारे instinct पर ध्यान देना चाहिए और इसी को follow करना चाहिए तुम्हें डरा हुआ महसूस हो सकता है पर यह जो feeling से यही important होती है मिना फिर यंग को call लगाती है और कहती है क्या snacks खाने है इसे लगता है कि sex के लिए पूछ रही है यंग फिर सिरेज हो जाता है यह कहता है हमें पहले एक दूसरे को जान लेना चाहिए और हम एक दूसरे के साथ अच्छा सा time कुज़रे फिर हम यह कर सकते है यंग को ऐसा रगा इस पर मिना बहुत हसने लग जाती है इस दिन यह दोनों एक दूसरे के साथ time spent करते है यह लोग उसे देखने लग जाते यंग मिना का हाथ लेता है और कहता है कि रेजर भी मेंसब लोग को अब माल डालने वाले है मिना इंब्यारस्ट होती है पर इससे वह हसने लग जाती है इसकी मधर पर जिस तरह से इसे अच्छे से treat करती है उसी तरह से यंग भी उसे treat करता है रात में नीचे की खिर्की से यंग उससे बात करता है इन दोनों में अच्छी से friendship develop होने लग गई है Watchman ये सब देता है जिस तरह से हर watchman होता है उसी तरीके से मिना की मदर को वो सब कुछ बता देता है मिना की मदर इस सब को इगनोर कर देती है रात में मिना यंग को पाक में लेकर आती है उसने उसके साथ टर्टल्स भी लाए हुए होते है यंग से कहती है कभी-कभी इने फ्रेश एर मिलनी चाहिए यंग को एक सवाल आता है वो मिना से कहता है कि तुम अपनी मदर को डारिक ले उसके नाम से क्यों पुकारती हो मिना कहती है मेरा इस तरके से हाथ था तो इसे वज़े से कभी भी मेरे फ्रेंड्स नहीं बने थे और अगर बनते भी थे तो थोड़े टाइम में वो मर जाते थे मेरा कोई भी फ्रेंड्स नहीं था एक दिन मेरी मदर कोश्यूम में आई और मेरा फ्रेंड्स होने का प्रिटेंड उसने किया इसके बाद से हम अच्छे से फ्रेंड्स बन गए यंग कहता है कि तुम और तुमारी मदर की रिलेशन्शिप भूत ही ब्यूटिफूल है नेक्स दिन मिना के स्कूल में सब लड़किया अपनी होरोस्कोप देख रहे होती है इसमें मिना देखती है कि लव साइन जो है यह इसके लिए अच्छा है जब वो यंग से मिलने के लिए आती है तो लव साइन बना हुआ टीशट ही पहन कराती है मिना यंग के घर पर बहुत सारे हवाई की इमेज़ेस देखती है यह उससे इसके बारे में पुछती है तो यंग वहाँ बहुत बार जाकर आया हो आता है यहाँ की एनिमल्स यहाँ की बीचेस इन सब की वो फोटोज लेता है मिना यहाँ पानी में का एक टर्टल भी देखती है यह यंग से बुछती है कि क्या हमारे पास जो टर्टल है यह भी बड़े होने के बाद इतने ही बड़े बनेंगे यहाँ कहता है कि तुम तो बहुत ही सिली हो इनकी परजादी ही आलग है यह कभी पर इतने बड़े नहीं बनेंगे मिना कहती ही कि तुम तो स्मार्ट हो इसी वज़े से तुम बचसुरत हो इसका भी वह यहाँ मजाग ले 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 थी है मिना को हमेशा से बैले देखना था उसे फैसिनेशन थी तो बैले के स्टूडियो में है उसे लेकर आता है यहाँ पर यंग बहुत सारे फोटोस लेता है और मिना को तैयर होने के लिए कहता है मिना को भी बैले प्रैक्टिस वाज करवाने माला होता है मिना की बहुत सारे ब्यूटिफुल फोटोज लेता है मिना ये प्रैक्टिस कर रहे होती है तब ये उसे चक्कर आ जाती है इसी कंडिशन की वज़े से ये कभी भी बिमार पढ़ सकती है मिना की मदर और नर्स वहा होती है मिना जब आग खोलती है तो कहती है कि ब्लीज तुम अपने काम पर चली जाओ मैं अपने आपका खैल रख सकती हो मिना खोसकी वज़े से किसी की भी लाइब डिस्टब हो ये अच्छा नहीं लगता नर्स मदर से कहती है कि तुम्हें अप मिना को हस्पिटल में एड्मिट करो nauISA मदर कहती है कि मैं यही करना चाहती थी पर एक दिन मिना ने अपनी नर्स काड ली थी उसे नॉर्माल ये लाइब चीनी है मिना की मदर अप रोने लग जाती है कहती है कि वो जादा से जादा जी है यहीं मैं चाहती हूँ यंग मिना को एक gift लेता है यह बैले के shoes होते है मिना जब यंग से फिर से मिलने के लिए जाती है तो इस बार यंग की पूरी wall मिना के picture से ही भरे हुई होते है मिना जब पाग में थी, बैले में थी जब भी उसके साथ हो था सब बहुत थी beautiful pictures उसने उसकी ली थी मिना जब उन्हें मदर के साथ होती है तो उसकी मदर कहती है कि next month हम यूरोप जा सकते है उसकी मदर ने बहुत सारे पैसे अब save कर लिये है और बैले देखने के लिए यूरोप जा सकते है मिना कहती है कि अब मुझे बैले नहीं देखना इससे अब हवाई जाना होता है ये भी उसे यंग के साथ जाना होता है इसके लिए अपने मदर को वो convince कर लेती है next दिन यंग और मिना अपने नेल्स पर एक दुसरे की image बनाते है ये पाक में आते है और खूब मज़े करते है यंग मज़ा करता है और कहता है ये जब भी मैं टॉरेट जाऊंगा तो हमेशा मुझे uncomfortable लगेगा मिना की image उसके नेल्स वर बनी हुई है तो उसे लगेगा कि हमेशा उसे देख रही है मिना उसे पाने में गिरा देती है बहुती beautiful moment एक दूसरे के साथ गुजार रहे होते है रात में मिना अपने मदर को जब सुलाती है तो उसके मदर के रूम में उसके फादर की जो सब चीजे है ये देखने लग जाती है मदर की डायरे में जो सब लिखा हुआ होता है वो सब वो पढ़ती है उसे अब महसूस होता है कि उसके मदर भी बहुत ही अकेली ही है वो हमेशा उसके फादर को याद करती रहती है अब मिना बहुत ही सैड हो जाती है वो रात में भी बहुत रोती है अगले दिन में यंग से नहीं मिलती यंग फिर उसके स्कूल में बोच जाता है आज बारिश हो रहे होती है तो यंग ने उसके लिए छाता लाया होता है यह दोनों जब रस्ते से जा रहे होते हैं तो यह फिर से सिगनल वाले को देखते है मीना कहती है कि आदमे बहुत ही घटिया है किसी से प्यार करना वा इसके प्यार में हमेशा से रहना इसे कितना दर्द महसूस होता होगा इस सिग्नल वाला आदमे भी बारिश में रो रहा होता है यग कहता है कि मुझे तो बहुत ही फॉर्चुनेट है लगा किसी की पैर में पूरे लाइफ तुम गुजार दो इससे अच्छा क्या हो सकता है मिना अपने मदर के साथ लंच कर रही होती है अपनी मदर को कहती है कि तुम भी अकेली हो चुकी हो या अपनी मदर को कहती है कि जब मेरी शादी हो जाएगी तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकूंगी इसलिए तुम भी अपशादी कर लो मिना की मदर इसे मजाग में लेती है मिना सिरियसली अपनी मदर को कह रही होती है कि उसे किसी को ढोड़ना चाहिए मिना को लगता है कि जल से जल वो गुजर जाएगी इसके बाद अपनी मदर का खैल रखने के लिए कोई चाहिए क्योंकि वो अकेला महसूस ना करे मिना यंग को बहुती सुबे सुबे ही बाहर लेकर आती है उसने उसके साथ टर्टल्स भी लाय होई होती है आज वो बहुती खुश होती है इस बल में वो बहुती खुश है तो इसे वो कैप्चर गरना चाहती है यंग कैमेरे में टाइमर लगाता है और इन टर्टल्स के साथ ये दोनों फोटोज लेते है अब हमें बहुत सारी इमेजेस दिखाए जाती है जिसमें ये दोनों खुश है अच्छे से बल ये गुजा रहे है मेना यंग के साथ एक्वारियम आयू हुई होती है वहाँ पर वो टर्टल देखना जाती है पर उसे कही भी नहीं देखती है उसे लग रहा है कि वो हवाई जानी पाएगी यही उससे चक्कर आ जाती है इसकी कंडिशन अब बहुत खराब हो चुकी है यंग को बहुत ही दुख होता है डिस्टब हो जाता है रस्ते से जब चल रहा होता है तो एक हवाई का पोस्टर देखता है उस पोस्टर को फाड़ने लग जाता है मिना का सबना था कि वो हवाई जा सके पर वो जानी सके कि तो इसे बहुत धर्दब हो रहा है यही रोने लग जाता है नेकसिन में हमाने दिखता है कि यंग मिना की मदर से मिलता है मदर ने यंग को पैसे दिये थे मिना से मिलने के लिए उसे अपनी गल्फरेंड बनाने के लिए यंग को अब सचमुच मिना से प्यार हो गया है वो कहता है कि अगर मैंने ये सब पैसे लिए तो ऐसा होगा कि पैसों के लिए में उससे मिला था मिना की मदर उसका प्यार देखकर कहती है मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे नहीं करना चाहिए था नेक सिन में हमें दिखता है कि मिना क्या होस्पिटल में यंग आया हुआ है मिना हवाई जा नहीं सकती है तो हवाई का सब डिस्क्रिप्शन उससे देता है किस तरह का वेदर वाह है किस तरह के सिनरी वाह है मिना अनकॉंशेस होती है फिर भी इसके आख में आसो आ जाते है यंग उसे कहता है कि हवाई में बहुत दी क्लियर पानी है यह पानी एक तरह का गूडलग होता है मिना अपने सबने में ही वो यंग के साथ उस पानी में है उसके आसपास टर्टल घुम रहे है यह जो टर्टल है इसके पैर की निशानी है जो भी उसे चाहिए था यह सबने में जी लेती है हवाय में बीच पर संसेट देखते है और एक दुसरे को किस करते है यह सब स्वीट मेमरीज वो सबने में जी लेती है यंग मिना के लिए एक अच्छा सा ब्रेस्टलेट लाता है और उससे पहना देता है उसका हाथ मिना के हाथों में लेता है और एक फोटो निकालता है अब हम देखते हैं कि थोड़ा समय गुजर चुका है मिना अब इस दुनिया में नहीं रही इसका जब एक्जिबिशन जलत तो मिना के साथ हाथों में जब उसका हाथ था तो जो उसने फोटो लिया था यह फोटो उसने वहाँ लगा हुआ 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 मारे लिए hard हो सकता है, पर इसके लिए मैं बहुत ही thankful हूँ, मैं बहुत ही happy हूँ, मरने से पहले खुछ रहेकर यही gift में तुम्हें देना चाती हूँ, यंग Mina का gift खोलता है, Mina की drawing book इसमें होती है, यह दोनों खिड़के से बात करते थे, इन दोनों का प्यार signal वाले की तरह ही कि हमारे पास भरी टाइम कम हो पर फिर भी हम एक दुसरे से प्यार कर सकते है और जो मोमेंट हमारे साथ है वो एक पूरी लाइफ टाइम की तरह जी सकते है यह जो हमारा टाइम है इसमें हम खुश रह सकते है हम सब के पास एक लिमिटेट ही टाइम होता है तो क्यों ना इसे स कहीं से जिया जाए एक beautiful message के साथ इस movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाऊगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता रहूंगा तो प्लीज इस चानल को subscribe पर दीजिए और bell notification दबाना में मत भूलिए हम फिर से मि मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिए